नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 15 June 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे, कल का हमारा बाकी है Biological warfare से संबंधित, काफ़ी इंपॉर्टेंट वो आर्टिकल है। दूसरे नंबर पे हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे गलवान वैली की घटना को। देखो अब एक साल पूरा हो चुका है, क्या हमने सीखा पिछले एक साल में, अभी सिचुएशन कैसी है। और तीसरा G7 समिट के आउटकम से संबंधित हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article biological warfare से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो पिछले कुछ सालों में सिंथेटिक बायोलॉजी के फील्ड में काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट आया है। मतलब सिंथेटिक बायोलॉजी की जो ये फील्ड है ये काफ़ी ज़्यादा डेवलप हुई है। मतलब क्या है सिंथेटिक बायोलॉजी का, ये देखो साइंस की एक फील्ड है, इसमें ऑर्गेनिजम्स को नई एबिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए उनको रीडिज़ाइन किया जाता है, जैसे जीन एडिटिंग है। सिंथेटिक बायोलॉजी में क्या-क्या इन्वॉल्व है, नए ऑर्गेनिजम्स डेवलप करना। काफ़ी बार आप देखो लोकल न्यूज़पेपर्स में पढ़ते हो कि इस एनिमल इंस्टीट्यूट ने गाय या फिर भैंस का क्लोन बनाया। ऐसा क्यों करते हैं साइंटिस्ट, क्लोन क्यों बनाते हैं? इसीलिए कि गाय और भैंस की बेहतर ब्रीड उपलब्ध हो जो ज़्यादा दूध दे और ज़्यादा डिजीज़ रेसिस्टेंट हो। इवन कुछ साल पहले की ये बात है, शायद 2015 की ये बात है, चाइना के रिसर्चर्स ने जन्म से पहले एम्ब्रियो में जीन एडिटिंग कर दी थी। क्यों? ये इंश्योर करने के लिए कि जिस बच्चे का जन्म हो वो ज़्यादा कैपेबल हो। अब मान लीजिए कोई जीन रिस्पॉन्सिबल है पर्सन के तेज भागने के लिए, वो जीन कृत्रिम रूप से डाल दिया जाएगा तो जब बच्चे का जन्म होगा तो वो तो तेज भागेगा ना। लेकिन उस समय साइंटिस्ट में बहुत बड़ी डिबेट चली, चल पड़ी थी कि ये तो एथिकल नहीं है, आप ऐसा मत कीजिए। उसके बाद रह रहकर खबरें आती रहती हैं कि चोरी छुपे कुछ साइंटिस्ट ऐसा ऐसा एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, बट ये अनएथिकल है आज के नैरेटिव के हिसाब से। तो अभी तक हमने समझा किस प्रकार से सिंथेटिक बायोलॉजी एक बहुत ही ज़्यादा एडवांस्ड टेक्नोलॉजी है जिसकी सहायता से ऑर्गेनिजम्स को, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को मैनिपुलेट किया जा सकता है उनकी बेटरमेंट के लिए, ऑर्गेनिज्म की कैपेबिलिटी में सुधार लाने के लिए। लेकिन देखो ये दो धारी तलवार है, अगर अच्छे से इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए तो ये ह्यूमन बीइंग्स के लिए वरदान है। बट जैसा कि देखो हर एक टेक्नोलॉजी के साथ रिस्क भी इन्वॉल्व होते हैं, उसी प्रकार से सिंथेटिक बायोलॉजी के साथ भी रिस्क इन्वॉल्व हैं। इस टेक्नोलॉजी का मिसयूज भी किया जा सकता है Biological warfare के लिए। बायोलॉजिकल वेपन्स इमर्ज होके आ सकते हैं इस टेक्नोलॉजी की वजह से। जहां देखो एक तरफ वैक्सीन्स इसी टेक्नोलॉजी की देन है। दूसरी तरफ आपने हाल फिलहाल में देखा कि कोविड नाइन्टीन के ओरिजिन को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। इवन कुछ साइंटिस्ट तो ये भी आरोप लगा रहे हैं कि चाइना ने जानबूझ के ये वायरस रिलीज किया है। हालांकि ऐसे साइंटिस्ट की संख्या कम है। अच्छे खासे साइंटिस्ट ये तो मानते हैं कि वुहान लैब से ये जो वायरस है वो ओरिजिनेट हुआ, लेकिन चाइना की सरकार ने जानबूझ के ये रिलीज किया, इसको लेके कम ही साइंटिस्ट अभी फिलहाल सहमत हैं। आने वाले समय में क्या होगा पता नहीं, जांच होने के बाद। थोड़ा सा बेसिक हम जान लेते हैं बायोलॉजिकल वेपन्स होते क्या हैं। बायोलॉजिकल वेपन्स देखो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जैसे बैक्टीरिया, वायरस, बायोलॉजिकल टॉक्सिन्स, ये सब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं। तो बायोलॉजिकल वेपन्स इन सब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करते हैं ह्यूमन बींग्स, एनिमल्स और प्लांट्स में डिजीज को प्रोड्यूस करने के लिए। अब आमतौर पे तो देखो वायरस, बैक्टीरिया, इनकी वजह से अपने आप ह्यूमन बींग्स में कई तरह के डिजीज जो हैं वो प्रोड्यूस हो जाते हैं। लेकिन अगर कोई इंसान जानबूझ के ऐसा वायरस बनाए या फिर जानबूझ के ऑलरेडी जो वायरस अवेलेबल हैं उनको फैलाए ह्यूमन बींग्स, प्लांट्स या फिर एनिमल्स को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो मतलब इन वायरसेस को, इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को उस ह्यूमन बींग के द्वारा, उस देश के द्वारा एज ए बायोलॉजिकल वेपन के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। एक एग्जाम्पल है बेसिलस एंथ्रेसिस। ये एक बैक्टीरिया है। इस बैक्टीरिया की वजह से एंथ्रेक्स डिजीज होता है। फिर से बोलता हूं, बेसिलस एंथ्रेसिस, इस बैक्टीरिया की वजह से एंथ्रेक्स डिजीज होता है। ये डिजीज जो है मेनली देखो एनिमल्स को इन्फेक्ट करता है और हाईली कंटाजियस डिजीज है, बहुत तेजी से फैलता है एनिमल्स में। तो ये जो एजेंट है, ये जो बैक्टीरिया है, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है किसी देश के द्वारा, किसी ग्रुप के द्वारा बायोलॉजिकल अटैक में। आपको लगता होगा कि नहीं, इतने तो देश एथिकल हैं, ह्यूमन बींग्स के अगेंस्ट इस प्रकार के वायरस या फिर बैक्टीरियाज का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। देखो बात सिर्फ ह्यूमन बींग्स की नहीं है। चलो मान लिया आपकी बात कि थोड़े बहुत Ethics विभिन्न देशों में, विभिन्न ग्रुप्स में अभी बचे हैं, लेकिन ये तो पॉसिबल है ना कि प्लांट्स को इन्फेक्ट करने वाला कोई बायोलॉजिकल एजेंट दुश्मन देश के द्वारा छोड़ दिया जाए। जैसे दो देशों का एग्जाम्पल लीजिए, इंडिया का नहीं लेंगे, एग्जाम्पल लेंगे हम यूएसए का और चाइना का। अब कल को इन दोनों देशों के बीच में वार हो जाता है, तो चाइना एक ऐसा एजेंट, बैक्टीरिया या फिर वायरस यूएसए में रिलीज कर देता है जो यूएसए में प्लांट्स को इन्फेक्ट करता है, खास करके क्रॉप्स को, वीट की क्रॉप को। तो यूएसए में जो वीट की क्रॉप्स होंगी वो तबाह हो जाएंगी। अब युद्ध चल रहा है, यूएसए में वीट की क्रॉप्स तबाह हो गई, तो यूएसए में फूड सिक्योरिटी का संकट पैदा हो गया।
यूएसए की इकोनॉमिक सिचुएशन खराब होगी, जनता का जो प्रेशर है वो यूएसए की सरकार पर और ज्यादा पड़ेगा। समझ गए किस प्रकार से इन बायोलॉजिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है दुश्मन देश को घुटने टेक पर टेकने पर मजबूर करने के लिए। तो इस प्रकार से अभी तक तो हमने ये डिस्कस किया कि सिंथेटिक बायोलॉजी के फायदे तो हैं, लेकिन ये दो धारी तलवार है, इसका मिसयूज भी हो सकता है, इसमें रिस्क भी इन्वॉल्व है। बट अब ध्यान से सुनिएगा, देखो जो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी कंसेप्ट है ना, वो सिंथेटिक बायोलॉजी के खतरे को अभी रिकॉग्नाइज नहीं करता है इतना ज्यादा। जैसे देखो तीन डोमेन जहां पे वार हो सकता है वो तो एयर, लैंड और सी। चौथा कौन सा? चौथा स्पेस। पांचवा कौन सा? साइबर। लेकिन छठे डोमेन की बात हम काफी कम करते हैं, जो कि है बायो वारफेयर। देखो अच्छी बात यह है अभी आतंकवादियों के हाथ ये जो एडवांस टेक्नोलॉजी है वो नहीं लगी है। सोच के देखिए, अगर टेररिस्ट ग्रुप्स के हाथों में ये टेक्नोलॉजी लग जाए कि उनके पास उनके पास ऐसी क्षमता हो कि वो नए नए वायरस डेवलप कर सकें रिसर्च करके, तो वो दुनिया पर किस प्रकार से कहर ढा सकते हैं। अभी सिर्फ एडवांस कंट्रीज के पास इस प्रकार की कैपेबिलिटी उपलब्ध है, हर एक देश के पास भी नहीं है। हाँ, तो हम ये डिस्कस कर रहे थे कि Biological warfare के खतरे को अभी वर्ल्ड ने अच्छे से रिकॉग्नाइज नहीं किया है, एक्नोलेज नहीं किया है। देखो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के बारे में आपने सुना होगा, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जिससे भारी तबाही हो सकती है। कौन कौन से वेपन्स आते हैं वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन में? सबसे पहले न्यूक्लियर वेपन्स। न्यूक्लियर वेपन्स पे तो बहुत चर्चा होती है। यूएसए लगातार प्रयास कर रहा है कि ईरान और नॉर्थ कोरिया को न्यूक्लियर वेपन्स हासिल करने से कैसे ना कैसे रोका जाए। न्यूक्लियर विभिन्न देश न्यूक्लियर वेपन्स ना हासिल कर सकें इसके लिए वेरियस ट्रीटीज भी हैं, जैसे देखो एनपीटी ट्रीटी है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जैसे एनएसजी। दूसरे नंबर पे है केमिकल वेपन्स। केमिकल वेपन्स का उपयोग विभिन्न देश ना करें इसके लिए कन्वेंशन भी है और इंप्लीमेंटिंग बॉडी भी है। क्या नाम है उस बॉडी का? बताइए बताइए। उस बॉडी का नाम है O P C W, organisation for prohibition of chemical weapons. एक दो फैक्ट और पूछता हूं, प्री में अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए, क्या इस बॉडी को कभी नोबेल प्राइज मिला है? नोबेल पीस प्राइज मिला है 2013 में मिला है। कब इस्टाब्लिश हुई थी ये बॉडी? ये बॉडी इस्टाब्लिश हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। खैर मेन बात यह है कि केमिकल वेपन्स के यूज को रोकने के लिए कन्वेंशन भी है और उस कन्वेंशन को इंप्लीमेंट करने के लिए बॉडी भी है ओ पी सी डब्ल्यू। अब तीसरे नंबर पे बायोलॉजिकल वेपन्स की बात करते हैं। देखो बायोलॉजिकल वेपन्स के यूज करने के, के यूज को रोकने के लिए एक कन्वेंशन तो है जिसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उस कन्वेंशन को इंप्लीमेंट करने के लिए कोई बॉडी नहीं है।
कहने का मतलब यही है कि बाकी जो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन हैं उनकी तरफ वर्ल्ड का ध्यान है, लेकिन बायोलॉजिकल वेपन्स के यूज को रोकने के लिए वर्ल्ड ने अभी इनफ ध्यान नहीं दिया है। वो बात अलग है कि कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद अब जागरूकता आएगी और विभिन्न देश प्रयास करेंगे कि इन वेपन्स के यूज को रोकने के लिए भी इनफ कन्वेंशंस हों, रेगुलेशंस हों और इंप्लीमेंटिंग बॉडीज भी हों। इसके बाद आर्टिकल में बात की जाती है बायो वेपन्स से संबंधित कन्वेंशन की। कन्वेंशन का नाम है biological and toxins toxin weapons convention. 1972 में यह कन्वेंशन आई थी, लेकिन इस कन्वेंशन के लिए कोई इंप्लीमेंटिंग बॉडी नहीं है और ना ही इस कन्वेंशन में कोई वेरिफिकेशन क्लाज है। अब जैसे देखो नॉर्थ कोरिया है, नॉर्थ कोरिया कह दे कि हाँ हम इस कन्वेंशन के रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन इंटेलिजेंस से ये पता लग जाए कि नॉर्थ कोरिया तो बायोलॉजिकल वेपन्स बना रहा है, तो वेरिफिकेशन क्ला, क्लास तो होना चाहिए ना कि इस कन्वेंशन से संबंधित जो टीम है वो नॉर्थ कोरिया में जाकर चेक कर सके कि भैया ये बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं। लेकिन कोई भी वेरिफिकेशन क्लास इस कन्वेंशन में नहीं है। बस विभिन्न देशों ने बोल दिया कि हम इस कन्वेंशन को फॉलो कर रहे हैं, इतना बहुत है। झूठ भी तो बोल सकते हैं ना विभिन्न देश। इवन देखो इस कन्वेंशन का आर्टिकल जो वन है वो बोलता है बायो वेपन्स तो बैंड है, लेकिन मेडिकल के लिए, मेडिकल पर्पजेज के लिए रिसर्च की जा सकती है और बायो डिफेंस पर्पजेज के लिए रिसर्च की जा सकती है। अब देखो कोई बायो डिफेंस पर्पज के लिए रिसर्च करेगा तो वो तो वेपन्स के लिए भी रिसर्च कर सकता है ना। लाइन काफी ज्यादा थिन है। आप Biological warfare से बचने के लिए जब रिसर्च करोगे तो वही रिसर्च यूज की जा सकती है, मिसयूज की जा सकती है बायोलॉजिकल वेपन्स क्रिएट करने के लिए। ऐसा क्यों? क्योंकि बायो डिफेंस रिसर्च में भी पैथोजेंस का इस्तेमाल होता है, मतलब वो माइक्रोब्स जिनसे डिजीज होते हैं उन पर रिसर्च होती है, उनका इस्तेमाल होता है। तो फिर वही पैथोजेंस उनको मैनिपुलेट करके इस्तेमाल किया जा सकता है as a biological weapon. Even जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है वो भी अपोज करती है कि जो भी हम रिसर्च कर रहे हैं हमारी इंस्पेक्शन नहीं होनी चाहिए उस रिसर्च की। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है उन्नीस सौ चौरानवे में देखो एक एडो ग्रुप इस्टाब्लिश किया गया था, यानी टेम्परेरी ग्रुप इस्टाब्लिश किया गया था। काम दिया गया था उस ग्रुप को कि आप एक प्रोटोकॉल पे सहमति बनाइए ताकि इस ट्रीटी से संबंधित जो रेलेवेंट बायोलॉजिकल फैसिलिटीज या फिर एक्टिविटीज हैं उनमें ट्रांसपेरेंसी लाई जा सके और ये इंश्योर किया जा सके कि विभिन्न देश इस ट्रीटी का उल्लंघन ना करें। लेकिन देखो 2001 में जब फिफ्थ BTWC क्या मतलब है BTWC का? Biological and toxins weapon convention. तो इस फिफ्थ BTWC review conference जो कि 2001 में आयोजित हुई थी, इस कॉन्फ्रेंस में एडो ग्रुप ने रिपोर्ट सबमिट की उस प्रोटोकॉल से संबंधित, लेकिन रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं किया गया मेंबर स्टेट्स के द्वारा। तो प्रोटोकॉल इस्टेब्लिश करने का ये जो प्रपोजल था उसे छोड़ दिया गया। बट देखो अब स्टेज ऐसी आ चुकी है कि इसे अब और ज़्यादा इग्नोर नहीं किया जा सकता। अब हम ऐसे दौर में आ चुके हैं कि डिजीज के बीच की और बायोलॉजिकल वेपन के बीच की जो खाई है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। मतलब कोविड नाइन्टीन अभी तक इसे हम डिजीज़ मान रहे थे, लेकिन कुछ साइंटिस्ट इसे बोल रहे हैं ये चाइना ने जानबूझ के रिलीज़ किया है, ये बायोलॉजिकल वेपन है। तो आगे आगे तो और भी जब इस प्रकार के इन्फेक्शियस डिजीज़ फैलेंगे तो सवाल उठेंगे कि ये अपने आप से इमर्ज हुए हैं या फिर किसी देश ने एज ए बायोलॉजिकल वेपन इसे रिलीज़ किया है। देखो दिक्कत पता क्या है, दिक्कत ये है कि ये जो डिजीज़ है ना, बहुत टाइम लग जाता है रिसर्च में कि ये कहाँ से इमर्ज हुआ। जैसे कोविड नाइन्टीन का पहले ये बोल रहे थे कि ये चमगादड़ से निकल के आया, तब तो गिने चुने साइंटिस्ट ऐसे थे जो चाइना पर ऐसा आरोप लगाते थे कि वुहान लैब से ये रिलीज हुआ, लेकिन धीरे धीरे और ज़्यादा रिसर्च हुई। आज ये थ्योरी में विश्वास रखने वाले साइंटिस्ट की संख्या काफ़ी ज़्यादा है जो ये मानती है, मतलब ज़्यादातर साइंटिस्ट आज के समय में ये मानते हैं कि ये वुहान लैब से रिलीज हुआ। एक साल पहले तक मानने को कोई तैयार नहीं था, लेकिन अब मान रहे हैं। अब हो सकता है कि एक साल बाद ऐसी भी एविडेंस सामने आ जाए कि चाइना ने जानबूझ के ये रिलीज किया, लेकिन समय तो लग गया ना, दो तीन साल लग गए, हो सकता है चार पांच साल भी लग जाएं, तब तक ये महामारी खत्म हो चुकी होगी। कहने का मतलब देखो ये है ना, तो ये प्रूव करना आसान है कि डिजीज अपने आप से इमर्ज हुआ नेचुरली या फिर किसी देश ने ये बायोलॉजिकल वेपन के तौर पे डिजीज फैलाया है। दूसरा, ये भी प्रूव करना आसान नहीं है कि अगर मान लीजिए ये तो प्रूव हो गया कि किसी देश ने बायोलॉजिकल वेपन के तौर पे ये डिजीज फैलाया है और जिस वायरस की वजह से डिजीज फैला है वो आर्टिफिशियल है, उसके बाद ये कैसे प्रूव किया जाए कि कौन से देश ने इस बायोलॉजिकल वेपन को यूज किया है, ये भी प्रूव करना आसान नहीं है। तीसरा, ये भी तो मतलब ऐसा भी तो नहीं है ना कि किसी देश ने बायोलॉजिकल वेपन के तौर पे इस डिजीज का इस्तेमाल किया और उसका इंपैक्ट उसी समय देखने को मिले। जो इंपैक्ट है ना बायोलॉजिकल वेपन का वो इंक्रीमेंटल होता है। ये कोविड नाइन्टीन की महामारी है, दो वेव तो आ चुकी हैं, अब भगवान ना करे तीसरी वेव भी क्या पता आ जाए, तो एकदम से ये महामारी खत्म नहीं होगी। इसके बाद हम इंडिया के एंगल की बात करते हैं। इंडिया को क्या सीखने की आवश्यकता है? देखो इंडिया ने देख लिया कि सेकेंड वेव के दौरान कैसे हमारा जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कोलैप्स कर गया। इंडिया में पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है और डिजीज़ को मॉनिटर करने की, डिजीज़ के सर्विलेंस की जो व्यवस्था है वो काफ़ी ज़्यादा पुअर है। जैसे विभिन्न देशों में जो ट्रेसिंग है कि कोविड नाइन्टीन एक पर्सन से दूसरे पर्सन में कैसे फैला वो हो रही थी, लेकिन इंडिया में तो इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है कि डिजीज़ सर्विलेंस का जो मैकेनिज्म है पूरी तरह से कोलैप्स कर गया। कोऑर्डिनेशन नहीं है हमारे देश में विभिन्न गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के बीच। जैसे देखो, बायोसेफ्टी गाइडलाइंस की इंप्लीमेंटेशन के लिए कौन सी मिनिस्ट्री रिस्पॉन्सिबल है? Science and tech and environment. लेकिन वो लैब्स जो बायोलॉजिकल रिसर्च से डील की जा करती हैं वो आईसीएमआर के अंतर्गत आती हैं और आईसीएआर के अंतर्गत आती हैं, और ये दोनों जो हैं वो ministry of health and agriculture के अंतर्गत आती हैं respectively. ICMR ministry of health और आईसीएआर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर। तो Biological warfare से टैकल करने के लिए इंडिया में एक बॉडी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। वेरियस मिनिस्ट्रीज के बीच कोऑर्डिनेशन वाली जो अप्रोच है ना वो नहीं चलने वाली। इंडिया में तो इतना बॉर्डर भी टाइट नहीं है, ओपन बॉर्डर है कई कई जगह पे, तो इस प्रकार के वायरस और बैक्टीरिया फैलाना इंडिया में बहुत ज़्यादा आसान है। लास्ट में राइटर कहते हैं कि नवंबर 2021 में BTWC biological and toxins weapons convention, ये जो कन्वेंशन है ये ऑर्गेनाइज होगी, रिव्यू कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज होगी इस कन्वेंशन की। तो इस कन्वेंशन में मेंबर स्टेट्स को चर्चा करनी चाहिए कि बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च और बायो वेपन रिसर्च, इन दोनों के बीच में लाइन जो है काफ़ी ज़्यादा थिन है। तो पहले तो इस कन्वेंशन की इंप्लीमेंट करने के लिए बॉडी इस्टाब्लिश की जाए और उस बॉडी में हेल्थ एक्सपर्ट्स को भी जगह दी जाए ताकि वो पहचान सकें कि कहाँ पे बायोलॉजिकल रिसर्च हो रही है और कहाँ पे उस रिसर्च का वेपन्स बनाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया बायो वारफेयर से संबंधित। चलते हैं आगे। Next article India China relations से संबंधित है। आप देखो GS Paper 3 के Security से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो गलवान वैली की घटना को अब एक साल पूरा हो चुका है, तो पिछले एक साल में क्या-क्या हमारी लर्निंग्स हुई, किस प्रकार से बॉर्डर पर टेंशन्स कम हुई या फिर इंक्रीज हुई, अभी क्या माहौल है, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल में। देखो जब पिछले साल गलवान वैली की घटना हुई थी ना, तो उस समय इंडिया ने स्वीकार किया कि हमारे 20 जवान इस घटना में शहीद हुए और एटलीस्ट चाइना के 4 तो जवान मारे ही, मारे ही गए। मतलब चाइना ने अभी तक 4 एक्सेप्ट किए हैं, तो कम से कम 4 कैजुअलिटीज़ तो चाइना की तरफ से हुई। और शुरुआती रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया कि 50 इंडिया के सोल्जर्स को बंधक बनाया गया था, जिन्हें बाद में चाइना की तरफ से रिहा कर दिया गया, लेकिन सरकार ने कभी इस बात को नहीं माना। देखो अभी तक सरकार की जो अप्रोच है वो किस प्रकार से रही है गलवान वैली की घटना के बाद। सरकार इंफॉर्मेशन छुपा ज़्यादा रही है, रिलीज कम कर रही है।
क्यों? सरकार का कहना है कि देखो अगर ऑपरेशन रिलेटेड न्यूज़ पब्लिक में आ गई तो इससे देश की सिक्योरिटी को खतरा पैदा हो सकता है। हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा पार्लियामेंट में एक स्टेटमेंट दी गई थी, लेकिन वो सिर्फ एक स्टेटमेंट थी, कोई अपोजिशन के क्वेश्चंस का जवाब डिफेंस मिनिस्टर ने नहीं दिया, वो एक प्रकार से मोनोलोग था। इस मुद्दे पर कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई हो, ऐसा भी कोई सबूत देखने को नहीं मिलता। मतलब सरकार पहले तो डिनाई करती रही कि चाइनीज इंकर्जन हुई है, बाद में सरकार ने कोई इंफॉर्मेशन इस मुद्दे पर रिलीज नहीं की। इसके बाद मिलिट्री सिचुएशन की बात करें, देखो अभी भी जैसा हमने एक पहले आर्टिकल में डिस्कस किया था, सात जगहों पर, सात लोकेशंस पर चाइनीज की ट्रूप्स जो हैं वो आगे आई थी। अब देखो दो जगहों पर तो चाइनीज ट्रूप्स वापस जा चुकी हैं, लेकिन पांच लोकेशंस पर अभी भी चाइनीज ट्रूप्स जो हैं वो इंडिया की साइड आगे आई हुई हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा मेन है देपसांग प्लेन्स। लेकिन अब देखो चूंकि पेंगोंग सो लेक रीजन में वापसी के लिए, डिसएंगेजमेंट के लिए सहमति हो चुकी है, तो अब चाइना बाकी पांच स्पोर्ट्स पर वापस जाने के लिए इवन बातचीत को भी तैयार नहीं है। यह दिक्कत की बात है। पिछले एक साल में यह तो हमने रियलाइज कर लिया कि चाइना इंडिया के लिए बिगर थ्रेट है एज कंपेरिजन टू पाकिस्तान। और दूसरा यह भी रियलाइज किया गया इंडियन मिलिट्री के द्वारा, अगर पाकिस्तान और चाइना मिल के इंडिया के अगेंस्ट वार लड़ते हैं तो उस वार को लड़ने के लिए अभी इंडिया तैयार नहीं है। शायद यही रीजन था कि पाकिस्तान के साथ बैक चैनल से बातचीत स्टार्ट हुई और 2003 का जो सीज फायर एग्रीमेंट था उसे रिवाइव किया गया। अभी पूरी एलएसी पर यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर इंडिया की सेना मुस्तैद है ताकि फर्दर कोई ऐसी इंकर्जन की घटना पीएलए यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के जो ट्रूप्स हैं वो ना कर पाएं, जैसा कि लद्दाख रीजन में हुआ है। बट देखो अभी फिलहाल पचास हजार इंडिया की और चाइना की जो फोर्सेस हैं वो आमने सामने हैं, पचास हजार इंडिया की, पचास हजार चाइना की। ये सिचुएशन सस्टेनेबल नहीं है। चलो मानते हैं इस चीज़ को कि चाइना भी युद्ध नहीं चाहता और फिलहाल इंडिया भी युद्ध नहीं चाहता, लेकिन देखो ग्राउंड लेवल पे कोई ऐसी घटना हो जाती है तो फिर सरकारों के बस से हाथ, सरकारों के हाथ से बात निकल जाती है। जैसे गलवान वैली जैसी जो घटना है फिर से हो गई तो फिर टेंशन्स पैदा हो जाएंगी, तो फोर्सेस आमने सामने होनी ही नहीं चाहिए। लेकिन दिक्कत तो यही है ना, चाइना अपनी फोर्सेस को पीछे ले जाने के लिए इवन बातचीत के लिए भी तैयार नहीं है।
इसके बाद नेक्स्ट डोमेन आता है, मतलब नेक्स्ट एस्पेक्ट आता है एक्सटर्नल रीबैलेंसिंग। जब से ये गलवान वैली की घटना हुई है, इंडिया यूएसए के और ज़्यादा करीब चला गया है। क्वाड का जो आइडिया है और जोर शोर से इमर्ज होके आया है, बट मिलिट्री इंपॉर्टेंस अभी भी क्वाड की नहीं बढ़ पाई है। इंडिया इस बात को भली भांति से पहचानता है कि अपने युद्ध देखो खुद ही लड़ने पड़ते हैं। कल को चाइना के साथ युद्ध हुआ तो बेशक यूएसए हमें लॉजिस्टिक सपोर्ट प्रोवाइड कर देगा, इंटेलिजेंस सपोर्ट प्रोवाइड कर देगा, जो अभी यूएसए कर भी रहा है, लेकिन वार इंडिया को अपना खुद ही लड़ना पड़ेगा। अभी देखो क्वाड का जो आइडिया है ना, जैसा हमने डिस्कस किया, उठा तो है जोर शोर से, लेकिन मिलिट्री इंपॉर्टेंस अभी तक क्वाड की नहीं बढ़ पाई है। Even India joint naval patrolling करने के लिए तैयार नहीं है यूएसए के साथ साउथ चाइना सी में। क्यों? क्योंकि चाइना को इसके लेके कंसर्न्स हैं और इंडिया नहीं चाहता कि फिलहाल चाइना के साथ रिलेशंस और ज़्यादा खराब हों। एक चीज़ देखो, इतना तो साफ है कि अभी फिलहाल चाइना की जो मिलिट्री है वो इंडिया की मिलिट्री से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन जैसे देखो यूएसए का एक डॉक्ट्रिन है, मल्टी डोमेन ऑपरेशन डॉक्ट्रिन। इस डॉक्ट्रिन के अंतर्गत यूएसए ऐसी कैपेबिलिटी डेवलप करना चाहता है, अगर आर्मी, नेवी और एयरफोर्स ये तीनों मिलके एक साथ लड़ती हैं तो इवन बराबर की टक्कर वाले या फिर हमसे ज़्यादा पावर वाले देश को भी हराया जा सकता है, क्योंकि ये तीनों यूनिट्स जो हैं, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, तीनों यूनिट्स जब एक साथ लड़ती हैं तो ये तीन के बजाय तैंतीस हो जाती हैं। तो ये यूएसए का डॉक्ट्रिन है, मल्टी डोमेन ऑपरेशन डॉक्ट्रिन। तो इंडिया भी इसी डॉक्ट्रिन से सीखना चाहता है कि बेशक चाइना की पावर हमसे ज़्यादा है, लेकिन हम कैपेबिलिटी हासिल करेंगे मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की, कि हमारी जो तीनों यूनिट्स हैं वो एक साथ लड़ें और बराबर की टक्कर वाले, इवन चाइना तो ज़्यादा पावर वाला है, चाइना को भी हम हरा सकें इस मल्टी डोमेन ऑपरेशनल डॉक्ट्रिन की सहायता से। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, गलवान वैली की घटना के बाद देखो सरकार ने काफ़ी एक्शंस तो लिए चाइना पर दबाव डालने के लिए, जैसे कई सारी एप्लीकेशंस को बैन कर दिया, फॉर एग्जांपल टिकटॉक। बट देखो चाइना के साथ ट्रेड अभी भी कम नहीं हुआ है। आज यूएसए के बजाय चाइना हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। एक साल पहले तक इंडिया का जो टोटल ट्रेड होता था उसमें से 10.4% ट्रेड चाइना के साथ था, लेकिन 2020-21 में इंडिया के टोटल ट्रेड का 13% ट्रेड चाइना के साथ हुआ है। तो इंडिया की चाइना के ऊपर डिपेंडेंस है काफ़ी सारी चीज़ों को लेके, जैसे एपीआईज हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स है जिनका इस्तेमाल होता है ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए, सेमीकंडक्टर के लिए चाइना के ऊपर डिपेंडेंस है, लेकिन पब्लिकली इंडियन गवर्नमेंट वो डिपेंडेंस स्वीकार नहीं करती है।
इसके साथ साथ सरकार की एक रणनीति ये है, पहले क्या था, देखो राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे ना, तो उस समय 1986 में भी बॉर्डर सिचुएशन काफ़ी टेंस हो गई थी इंडिया और चाइना के बीच। तब राजीव गांधी गए थे चाइना की यात्रा पर और उन्होंने एक डॉक्ट्रिन दिया था जिसका नाम था competition and cooperation with Beijing. मतलब बॉर्डर सिचुएशन कुछ भी हो लेकिन कोऑपरेशन जो है वो चलता रहेगा। लेकिन देखो आज की जो गवर्नमेंट है वो अब इस डॉक्ट्रिन पे काम करने को तैयार नहीं है। अब सरकार ने ये साफ कर दिया है चाइना को कि भैया ऐसा नहीं चल सकता कि बॉर्डर पर सिचुएशन खराब हो, हमारे जवान शहीद हों और आप बोलो कि हाँ ट्रेड चलता रहे, ऐसा नहीं होगा। ऐस ये सरकार ने साफ कर दिया है चाइना को। बट देखो दिक्कत ये है, 1988 में जो चाइना था वो आज चाइना नहीं है। आज चाइना यूएसए का मुकाबला कर रहा है सुपर पावर बनने के लिए। तो इंडिया के पास काफ़ी कम कार्ड्स हैं खेलने के लिए। इंडिया को अपनी चॉइसेस काफ़ी सोच समझ के करनी होंगी। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो गलवान वैली की घटना के बाद से ही इंडिया की जो थिंकिंग है चाइना की तरफ उसमें भारी बदलाव आया है। सिचुएशन अभी भी टेंस है। और अगर देखो आप ये सोचते हो कि जिन पांच लोकेशंस पर चाइना की फोर्सेस अब इंडिया की साइड आगे हैं और बिना कुछ दिए बिना कुछ स्वीकार किए चाइना अपनी फोर्सेस को उन लोकेशन से वापस ले जाएगा, तो मतलब आपकी जो सोच है वो प्रैग्मेटिक नहीं है। देखो आप तो अब इंटरनेशनल रिलेशंस को समझते हो, आपको पता है इंटरनेशनल रिलेशंस में आइडियलिज्म, Ethics, मोरल्स, इन सब का कोई स्थान नहीं है। आईआर में सिर्फ और सिर्फ मैटर करते हैं नेशनल इंटरेस्ट, और जो नेशनल इंटरेस्ट हैं चेंज होते रहते हैं। जैसे देखो यूएसए के साथ अच्छी रिलेशनशिप मेंटेन करना, ये पहले हमारे हित में नहीं था क्योंकि यूएसएसआर हमारा दोस्त था, लेकिन आज तो यूएसएसआर है ही नहीं। आज हमारा बड़ा शत्रु है चाइना, और चाइना को कंटेन करने के लिए यूएसए के, के साथ अच्छे रिलेशंस मेंटेन करना जरूरी है, ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट में है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल G7 समिट की आउटकम से संबंधित है। आप GS पेपर 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। देखो G7 के बेसिक्स के बारे में डिस्कस करें, जब 1973 में इजराइल और अरब कंट्रीज़ के बीच वार हुआ था ना, तो उस समय ऑयल क्राइसिस पैदा हो गए थे, एम्बार्गो लगा दिया गया था इन ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ के द्वारा। तो उस समय 7 देश एक साथ आए थे। इन 7 देशों के फाइनेंस मिनिस्टर्स की इनफॉर्मल मीटिंग हुई थी। फ्रांस, वेस्ट जर्मनी, उसमें बर्लिन की दीवार गिराई नहीं गई थी इसलिए वेस्ट जर्मनी का नाम लिया गया है। यूएस, ग्रेट ब्रिटेन, जापान इनकी मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई थी। सिचुएशन को कैसे टैकल किया जाए, ऑयल क्राइसिस को कैसे हैंडल किया जाए। बाद में 1975 में फ्रांस के प्रेसिडेंट ने इन लीडर्स को इनवाइट किया फर्दर डिस्कशन के लिए और G7 का आइडिया इमर्ज होके आया। तो एडवांस कंट्रीज शामिल हैं इस G7 में। बाद में रशिया भी शामिल हो गया था, कनाडा शामिल हुआ था, उसके बाद रशिया शामिल हो गया था और रशिया को निकाल दिया गया 2014 में जब रशिया ने क्रीमिया को हड़पा था, क्रीमिया पर कब्जा कर लिया था। जैसे देखो ब्रिक्स हैं, ब्रिक्स का कोई फॉर्मल संविधान नहीं है, ब्रिक्स का कोई हेडक्वार्टर भी नहीं है, उसी प्रकार से G7 का भी कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन या फिर हेडक्वार्टर नहीं है। एनुअल बेसिस पे समिट ऑर्गेनाइज होता है और लीडर्स के द्वारा वेरियस डिसीजंस लिए जाते हैं जो कि नॉन बाइंडिंग होते हैं। अभी हाल ही में G7 का समिट ऑर्गेनाइज हुआ था यूके में। चार और देशों को भी इनवाइट किया गया था, ऑस्ट्रेलिया, कोरिया, साउथ अफ्रीका और इंडिया। कल हमने आर्टिकल डिस्कस किया था D10 के बारे में, यानी coalition of ten democratic countries. अब हम बात करते हैं G7 का जो ये समिट ऑर्गेनाइज हुआ, इस समिट की आउटकम क्या निकली, कौन से मैसेज निकल के आए। देखो पहला मैसेज तो ये निकल के आया कि यूएसए अब ग्लोबल स्टेज पर वापस आ गया है। क्या मतलब है इस चीज का? देखो जब ट्रंप राष्ट्रपति थे ना, तो वो उनके कार्यकाल में अमेरिका की लीडरशिप काफी ज्यादा डाइल्यूट हुई। उनका तो ये मानना था कि अमेरिका ग्लोबल स्टेज पे लीडर बनने की कोशिश करता है, इससे यूएसए का बहुत खर्चा हो जाता है, इसलिए यूएसए को ग्लोबल स्टेज पर लीडर बनने की कोशिश ही नहीं करनी चाहिए, गरीब देशों की हेल्प नहीं करनी चाहिए, मतलब ये सब मानना था ट्रंप का। तो उनके कार्यकाल में यूएसए की लीडरशिप, ग्लोबल लीडरशिप काफी ज्यादा कमजोर हुई। बट बाइडन अब फिर से यूएसए की लीडरशिप को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसा सिग्नल उन्होंने दिया, जैसे G7 समिट में उन्होंने कमिटमेंट की कि एक बिलियन कोरोना वायरस की जो वैक्सीन्स हैं वो गरीब देशों को दी जाएगी और 12 ट्रिलियन डॉलर्स खर्च किए जाएंगे कोविड नाइन्टीन के कारण जो इकोनॉमिक सिचुएशन खराब हुई है उसकी रिकवरी को इंश्योर करने के लिए। G7 के समिट में एक स्लोगन भी दिया गया, बिल्ड बैक बेटर। ये हाल ही में व्हाइट हाउस के द्वारा टर्म का इस्तेमाल किया गया था अमेरिका की Economy और जॉब रिकवरी प्लान को डिक्लेयर करने के लिए। तो यही स्लोगन G7 के समिट में भी दिया गया। तो मतलब ये सारी बातें इस तरफ इशारा करती हैं, ट्रंप के कार्यकाल में यूएसए की लीडरशिप थोड़ी कमजोर हुई ग्लोबल स्टेज पे, बाइडन उसे फिर से रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। ये पहला मैसेज निकल के आया। दूसरा मैसेज ये निकल के आया कि G7 अब सीधा सीधा चाइना को काउंटर करने के लिए तैयार खड़ा दिखाई देता है। मतलब सातों मेंबर कंट्रीज में सहमति दिखती है कि चाइना को काउंटर करना जरूरी है। जो देखो मेन डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया उसमें चार बार चाइना की डायरेक्ट रेफरेंस देखने को मिली। एक तो चाइना में जिंगजियांग रीजन में जो एट्रोसिटीज की जा रही हैं वो, हांगकांग में डेमोक्रेटिक फ्रीडम, ये दोनों एक ही हैं। चाइना मार्केट को मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है, अपना एक्सपोर्ट इंक्रीज करने की कोशिश करता है करेंसी को डीवैल्यूएट करके। इसके बाद साउथ चाइना सी में चाइना की एग्रेसिवनेस, सबसे लास्ट में कोविड नाइन्टीन वायरस का ओरिजिन क्या है, इसकी ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन। तो चार जगहों पर चाइना का डायरेक्ट नाम यूज किया गया। हालांकि देखो दो डॉक्यूमेंट्स इस G7 समिट में रिलीज किए गए। एक तो इन G7 कंट्रीज कंट्रीज ने रिलीज किया मेन डॉक्यूमेंट, एक चार देशों को तो इनवाइट भी तो किया था ना, G7 प्लस चार, इन देशों के द्वारा भी एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी की गई। तो इंडिया ने तो ये कह दिया कि ये सारी जो चीज़ें हैं ये G7 ने अपने मेन डॉक्यूमेंट में रिलीज किए, जबकि G7 प्लस फोर के द्वारा जो स्टेटमेंट जारी की गई थी उसमें ये सारे इश्यूज नहीं थे। <laughs> ऐसा क्यों? इंडिया थोड़ा सा आप क्या बोलें डरता है या फिर चाइना को लेकर कंसर्न्स हैं। इंडिया नहीं चाहता कि चाइना के साथ अभी सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब हो। बॉर्डर पे पिछला आर्टिकल हमने डिस्कस किया, सिचुएशन ऑलरेडी काफ़ी ख़राब है। इंडिया ने यह भी क्लैरिफाई किया कि बॉर्डर पर अभी जो सिचुएशन है उसको नहीं डिस्कस किया गया इस G7 के समिट में। ये सारे इश्यूज डिस्कस किए गए, महामारी, क्लाइमेट चेंज और डेमोक्रेटिक फ्रीडम। अब कुछ इश्यूज को लेकर इंडिया ने भी कंसर्न्स जाहिर किए, जैसे देखो open society, rising authoritarianism, net shutdowns, manipulation of information and right violations. ऐसा देखो इसलिए क्योंकि इनमें से कुछ इश्यूज तो ऐसे हैं जिनको लेकर इंडिया की सरकार पर भी सवाल उठते रहते हैं। जैसे इंटरनेट शटडाउन की बात कीजिए, सबसे ज़्यादा इंटरनेट शटडाउन तो वर्ल्ड में इंडिया में ही होता है ना। अब इस पे इंडिया भी सहमति जताएगा तो फिर इंडिया पे तो कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगी ना कि भैया आपके देश में ही तो सबसे ज़्यादा इंटरनेट शटडाउन है और आप ही इसके पक्ष में सपोर्ट कर रहे हो इसको। इसके बाद लास्ट में एक बात ये बोली जाती है, ओपन सोसाइटीज़ पर एक सेशन था जिसमें प्रधानमंत्री मोदी ने कहा चूंकि G7 में सभी कंट्रीज डेमोक्रेटिक हैं और इंडिया भी एक डेमोक्रेसी है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है इंडिया, तो इंडिया जो है वो नेचुरल एलाय है G7 का। बट G7 का जो आइडिया है ये अपने आप में कितना ज़्यादा, मतलब G7 ग्रुप की इंपॉर्टेंस अपने आप में कितनी ज़्यादा है, इसको लेके देखो अलग अलग एक्सपर्ट्स की अलग अलग राय है। कुछ लोग बोलते हैं G7 ग्रुप जो है इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो यूरोपियन यूनियन है जिसमें रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा है। दूसरी तरफ कुछ लोग ये बोलते हैं G7 में सभी वर्ल्ड के एडवांस कंट्रीज शामिल हैं, इसलिए इस ग्रुप की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। ये ग्रुप जो बोलता है वो होता भी है वर्ल्ड स्टेज पर। तो कुल मिला के ये सारे पॉइंट्स निकल के आते हैं G7 समिट की आउटकम से। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.